हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल PRIME LEARNING में। और आज हम gate 2022 का क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे लाइफ साइंसेस का। उसमें हम जूलॉजी पोर्शन जो है वहाँ से कुछ क्वेश्चंस लेंगे और उनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है ये वन मार्क्स का है और देखते हैं क्वेश्चन। सो यहाँ पे हमें दिया हुआ है कि which one of the following, right, which one of the, red colour में ले लेती हूँ, which one of the following organic compound is composed of only one nitrogen containing base, a single five carbon sugar and triphosphate, right? ऐसा कौन सा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि बना होता है एक नाइट्रोजन बेस से, five, single five carbon sugar से और ट्राइफॉस्फेट। फर्स्ट ऑप्शन है न्यूक्लियोसाइड। देखिए न्यूक्लियोसाइड क्या होता है, न्यूक्लियोसाइड में आपका नाइट्रोजन बेस होता है, राइट, नाइट्रोजन बेस होता है और क्या होता है साथ में, ठीक है, शुगर होती है, ठीक है, अ सिंगल फाइव कार्बन इसमें शुगर होती है, बट इसमें जो है वो ट्राइफॉस्फेट जो है वो प्रेजेंट नहीं होता है, राइट। अब सेकंड यहाँ पे न्यूक्लियोटाइड, राइट, न्यूक्लियोटाइड में क्या होता है, नाइट्रोजन बेस होता है, ठीक है। सेकंड है कि यहाँ पे शुगर होता है, राइट, और थर्ड क्या होता है, थर्ड इसमें फॉस्फेट भी होता है, ठीक है, ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो बी है। Second question is which one of the following animals develops adaptive predator avoidance morphology because of presence of high predator number in habitat, ठीक है। ऐसा कौन सा एनिमल है जो कि डेवलप करता है adaptive predator avoidance morphology because of presence of high predator number in habitat, right. तो फर्स्ट हम हमें यहाँ पे ऑप्शन दिया है डेफनिया स्पीशीज, ठीक है, डेफनिया स्पीशीज। सेकंड है स्कैपियोफस, ठीक है, स्कैपियोफस जो है एक टोड की स्पीशीज है, ठीक है, टोड की ये स्पीशीज है, राइट, टोड, राइट। तो जो टोड है ये मैक्सिमम टाइम, ठीक है, कहाँ रहता है प्रेडेटर से बचने के लिए, ये रहता है बरोज में, राइट, बरोज। इसके जो है हाई नंबर ऑफ इसके जो है वो प्रेडेटर नहीं होते हैं, ऑलराइट। थर्ड है आपका वॉलबेकिया, ठीक है, वॉलबेकिया जो है एक किसकी स्पीशीज है, ये एक इंट्रासेलुलर बैक्टीरिया है, ठीक है, जो कि इन्फेक्ट करता है wide wide range of arthropods, ठीक है। अब इसको क्या ज़रूरत है, ठीक है, प्रेडेटर से बचने की, ठीक है, ये तो खुद ही एक प्रे है, ठीक है, प्रे मतलब ये खुद ही एक प्रेडेटर है, ठीक है। किसके लिए क्या इन्फेक्ट करता है, ये करता है वाइड रेंज ऑफ आर्थ्रोपोड्स, ठीक है, जो आर्थ्रोपोड्स होते हैं उनको ये इन्फेक्ट करता है, आर्थ्रोपोड्स, ठीक है। और और वगैरह होते हैं क्रस्टेशियन, उनको जो है ये इन्फेक्ट करता है, राइट। और इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है रोडिनस, ठीक है। ये जो है ये किसिंग बग है, ठीक है। इसका जो इसका इसका जो कॉमन नेम है वो क्या नेम है, इसका नाम है किसिंग बग, ठीक है। तो इसके पास, ठीक है, have a transmitting serious disease, ठीक है, ये डिजीज़ फैलाता है, ठीक है, इसको प्रेडेटर से बचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो जो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है डेफनिया, ठीक है, वो क्या है, ठीक है, वो रहता है, ठीक है, वाटर के अंदर, और ये क्या शो करता है, ये साइक्लोमॉर्फोसिस शो करता है, ठीक है, क्योंकि ये जो ऑर्गेनिज्म है इसको जो है वो बड़ी फिशेज और छोटी फिशेज दोनों ही खाती है, तो इसको इसके जो प्रेडेटर्स हैं वो हाई नंबर्स ऑफ इसके प्रेडेटर हैं, ठीक है। तो ये एक एक ठीक है, ये शो करता है साइक्लोमॉर्फोसिस, जिसका मतलब होता है seasonal change in morphology with population, ठीक है। ये करता है सीजनल चेंज करता है विद मॉर्फोलॉजी, ठीक है, ये अपनी मॉर्फोलॉजी चेंज कर लेता है, ठीक है। ये इंड्यूस करता है ऐसा डिफेंस, ठीक है, कंप्राइज करता है shift in the life history trait, जैसे कि साइज और age, first reproduction, alternation of behaviour, और और ये ठीक है, ये थॉर्न्स वगैरह, क्राउन्स, वैसे सब चीज़ें ये अपने प्रेडेटर से बचने के लिए यूज़ करता है ये। तो ये जो प्रेडेटर अवॉइडेंस मॉर्फोलॉजी है इसका जो यूज़ करता है वो करता है साइक करता है डेफनिया स्पीशीज होती है, इसका राइट ऑप्शन है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to which class of Drosophila developmental gene does Fuji tarazu belongs, ठीक है, जो फूजी टराजू जो जीन है वो ड्रोसोफिला के डेवलपमेंट में ठीक है, डेवलपमेंट में आ, क्या करती है वो बिलोंग करती है, तो वो कौन सी क्लास से, ठीक है, वो कौन सी जीन है, ठीक है, इनमें से जो एफ टी जेड जीन है वो कौन सी जीन है, कौन सी क्लास से बिलोंग करती है, यहाँ पे पूछा हुआ है। तो फर्स्ट है हमारे पास option A, that is gap genes. Gap genes क्या होती है? ये जायंट जीन्स होती हैं, जाइंट इनको बोलते हैं, और इनको रेगुलेट करती है मैटरनल इफेक्ट जीन, राइट। तो मैटरनल इफेक्ट जीन इनको रेगुलेट करती हैं और इनमें एफ टी जेड जीन, ठीक है, यहाँ से बिलोंग नहीं करती है। सेकंड आती है आपकी सेगमेंट पोलैरिटी जीन, यहाँ पे दी हुई है सेगमेंट पोलैरिटी जीन। जो सेगमेंट पोलैरिटी जीन है, राइट, ये भी एफ टी जेड से बिलोंग नहीं करती है। जो थर्ड है पेयर रूल जीन, ठीक है, जो पेयर रूल जीन है, पेयर रूल जीन का एग्जाम्पल है एफ टी जेड, ठीक है, यहाँ से बिलोंग करती है ये जीन, जो कि डेवलप, जो कि ड्रोसोफिला के, जो कि ड्रोसोफिला की डेवलपमेंटल जीन है, राइट। इसका जो राइट ऑप्शन है वो है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the action of which class of enzyme inhibitors can be reversed by adding an excess of substrate, right? First option है आपके पास uncompetitive inhibitors. Uncompetitive inhibitors क्या होते हैं कि the inhibitor inhibitors binds to any place of enzyme other than active site only when enzyme form ES complex, ठीक है। यहाँ पे क्या पूछा है कि ऐसे कौन से क्लास एंजाइम की, एंजाइम इनहिबिटर्स की, जो कि अगर इसको रिवर्स करें by adding an excess of substrate तो ठीक है, तो रिवर्स हो सकती है by adding an excess of substrate. तो उसमें अनकम्पिटेटिव इनहिबिटर क्या है, ये जो एक्टिव साइट है वहाँ पे ये बाइंड नहीं करता है, इसके बजाय वो कहीं और बाइंड करता है, ठीक है। तो इसमें जो है सबस्ट्रेट का कोई रोल नहीं है, सबस्ट्रेट ज़्यादा हो या कम हो इसको कोई फ़र्क तो पड़ना है नहीं, इसने तो एक्टिव साइट पे जो है वो, ठीक है, बाइंड नहीं होना है, ठीक है। ये कोई एक्टिव साइट है, ठीक है, यहाँ पे आपका बाइंड होना है एंजाइम, ठीक है, यहाँ पे आपका एंजाइम बाइंड होना है। बट ये जो इनहिबिटर है, ठीक है, इनहिबिटर यहाँ पे बाइंड नहीं होगा, इनहिबिटर बाइंड होगा इधर, ठीक है, कहीं भी बाइंड हो जाएगा एक्टिव साइट को छोड़ के, ठीक है, ये है एक्टिव साइट। सेकंड आते हैं आपके कम्पिटिटिव इनहिबिटर्स, ठीक है। कम्पिटिटिव इनहिबिटर्स वो इनहिबिटर्स होते हैं जो कि कम्पीट करते हैं जो सबस्ट्रेट होता है उसके साथ एक्टिव साइट पे बाइंड होने के लिए, ठीक है। हाँ, अगर इनकी कंसंट्रेशन अगर जैसे कि अगर सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन इंक्रीज कर दी जाए तो चांसेस है कि जो इनहिबिटर है वहाँ पे बाइंड, ठीक है, चांसेस है कि इनहिबिटर वहाँ पे बाइंड ना हो, उसको रिवर्स किया जा सके, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो बी है, दैट इज कम्पिटिटिव इनहिबिटर्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जेनेटिक्स से, यहाँ पे पूछा है कि Mendel deduces the genetic principle of inheritance by experimenting a sweet pea plant. On the, uh, one of the experiment involved crossing plant with two contrasting character, ठीक है, एक टॉल लिया एक ड्वार्फ लिया, which yielded all the plants in the first generation, जिसने क्या किया, यील्ड किया all the plants in first generations. When the same genetic cross war was independently repeated, ठीक है, तो by researcher only short plant were only one short plant were obtained. Which of the following can possibly express the alter altered outcome, ठीक है। यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि जो मेंडल ने एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है, मेंडल ने डिड्यूट किए थे जेनेटिक प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है, by experimenting on the pea plant. तो तो उस एक्सपेरिमेंट ने मेंडल ने बताया था कि आ, उसने क्या किया था, उसने दो कॉन्ट्रास्टिंग फैक्टर लिए थे, जैसे कि टॉल, ठीक है, जिसको उसने डोमिनेंट बोला था, और दूसरा ड्वार्फ जिसको उसने रिसेसिव बोला था, ठीक है। तो उसने बताया कि जो फर्स्ट जनरेशन है उसमें उसने जितने भी प्लांट्स, ठीक है, डिडक्ट किए, ठीक है, या जितने भी उसके रिजल्ट आए थे फर्स्ट क्रॉस से, वो सारे के सारे क्या थे, वो टॉल थे, राइट। बट व्हेन सेम, ठीक है, बट जब जैसे कि जब जो सेम एक्सपेरिमेंट है वो इंडिपेंडेंटली रिपीट किया गया कुछ रिसर्चर्स के द्वारा, तो उन्हें वहाँ पे एक शॉर्ट प्लांट भी मिला, ठीक है। मेंडल ने तो बोला था कि सारे के सारे आप टॉल प्लांट है, बट उनको वहाँ पे एक शॉर्ट प्लांट भी मिला ड्यूरिंग देयर क्रॉस, राइट। तो यहाँ पे पूछ रहे हैं कि which one of the following can possibly explain the altered outcome, right. तो फर्स्ट है कि टॉल प्लांट वर हेटेरोजाइगस, ठीक है, टॉल प्लांट वर हेटेरोजाइगस, ये तो मेंडल ने कहा था, ये तो गलत हो जाएगा। सेकंड है an enhancer of tall allele is present in dwarf plant, नहीं, this option is also wrong. और suppressor for the tall plant is present in the dwarf, ये वाला ऑप्शन सही हो सकता है, ठीक है, कि अब ड्वार्फ प्लांट ने कैसे एक्सप्रेस किया खुद को विद, ठीक है, due to the presence of suppressor for the tall allele, ठीक है, तभी ड्वार्फ प्लांट वहाँ पे उनको मिला। So C is the right option.
राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन है, right, MSQ multiple selection question है, राइट, और ये वन मार्क्स का है। यहाँ पे नेगेटिव, इस क्वेश्चन में जो है नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो ये क्वेश्चन है कि which one of the following is और are responsible for reversible receptor ligand interaction. ठीक है, जो रिवर्सिबल रिसेप्टर लिगेंड इंटरेक्शन होती है इनमें से कौन सी इंटरेक्शन उसमें होती है। ठीक है, तो जो रिवर्सिबल इंटरेक्शंस होती हैं, ठीक है, उसमें मेनली आयोनिक इंटरेक्शंस होती हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है और हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन होती है। ठीक है, तो ये तीनों के तीनों जो ऑप्शन है वो राइट ऑप्शन है और पेप्टाइड बॉन्डिंग नहीं होती है। ठीक है, जो इरिवर्सिबल होती है उसमें कोवेलेंट बॉन्डिंग होती है। ठीक है, so these are some questions जो हमने अभी डिस्कस किए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।